Welcome to my online study centre JMS JEE NEET target. तो अभी हम 35 डेज बीएसईबी और सीबीएसई के लिए स्पेशल crash course चला रहे हैं लोग। इसमें आपको Chemistry का ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जितना types of question Bihar board और सीबीएसई एग्जामिनेशन में आ सकता है टोटल हम लोग देखा जाएगा। डे वन से लेकर डे थर्टी फाइव तक आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। प्लस बहुत अच्छे से होगा, शॉर्ट वीडियो होगा, वीडियो तो लॉन्ग टाइम तक चलेगा लेकिन सिलेबस शॉर्ट में करके चलेंगे लोग, ऑल टाइप्स ऑफ क्वेश्चन देखा जाएगा। तो चलिए आज का हम लोग लेसन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हम लोग Chemistry में Solid State पढ़ना है। तो आज हम लोग Solid State को पूरा कंप्लीट करने की कोशिश किया जाएगा। पूरा Solid State आज कंप्लीट कर लिया जाएगा। प्रॉपर्टी, इसका टाइप्स क्या होता है, जितना भी टोटल हम लोग का मिलेगा। देन आफ्टर नेक्स्ट लेक्चर में इससे रिलेटेड क्वेश्चन देखा जाएगा, प्लस सोल्यूशन पढ़ा जाएगा। टोटल थर्टी फाइव क्लास में पूरा कंप्लीट सिलेबस। तो ओके, हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं। Solid State में सबसे पहले आपको करेक्टरिस्टिक ऑफ सॉलिड के बारे में देखना है। तो हमसे पूछा करेक्टरिस्टिक ऑफ सॉलिड क्या होता है, मीन सॉलिड के प्रॉपर्टी क्या होगा। तो आपको पता है कि सॉलिड हम लोग क्या कहेंगे, सॉलिड का डिफिनिट शेप होता है, मास होता है, वॉल्यूम होता है और शेप होता है। मतलब सॉलिड जो भी होगा इसका डिफिनिट शेप और वॉल्यूम एंड स्ट्रक्चर होगा। क्लियर है। हम लोग नेक्स्ट देखा जाएगा जो भी हम लोग का सॉलिड्स होता है इसका होता है शॉर्ट इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस इसके बीच में होता है। मतलब दो सॉलिड के जब भी दो पार्टिकल्स लेके आएंगे लोग तो इसके बीच का इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस क्या होगा, कम हो जाएगा। जिसमें दो डिस्टेंस हो गया इन दोनों के बीच में सबसे कम सॉलिड में आपको मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट आपको मिलेगा कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल जो सॉलिड होता है वो क्या क्या हो सकता है, एटम भी हो सकता है, मोलेकुल्स भी हो सकता है और आयंस हो सकता है, तीनों में से कोई हो सकता है। और इसका जो भी होता है इसका जो पोजीशन होगा वह फिक्स पोजीशन होता है और एक ओसिलेट भी कम करता है। ठीक है, और ओसिलेट करता भी है तो कहाँ करता है, अपने मीन पोजीशन पे ही करता है। मतलब जो जहाँ रहेगा, जैसे हम लोग इसको ऐसे बना देंगे लोग तो अपने ऐसे आ गया, तो जो हम लोग का ये मिडिल वन हो गया, ये कहाँ ओसिलेट करेगा, अपने उसी पोजीशन पर ओसिलेट करेगा, मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर कर सकता है। वहीं लिक्विड होता है तो लिक्विड के पार्टिकल जानते हैं लोग फ्लो करता है और गैस का पार्टिकल काफी तेजी से फ्लो करता है। अब हम लोग का देखना है टाइप्स ऑफ सॉलिड। सॉलिड को टू टाइप्स में बांटा गया है, एमॉर्फस सॉलिड और एक दूसरा होता है क्रिस्टलाइन सॉलिड। तो एमॉर्फस और क्रिस्टलाइन के बीच में आपको देखना है कि उसका प्रॉपर्टी क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग एक सॉलिड टू टाइप्स होगा, एमॉर्फस और क्रिस्टलाइन। तो इसका शेप क्या होगा, तो जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है इसका डिफिनिट शेप और करेक्टरिस्टिक जियोमेट्री होगा, जबकि एमॉर्फस सॉलिड क्या होता है, इरेगुलर शेप में होता है। वहीं इसका मेल्टिंग पॉइंट देखेंगे लोग तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, क्रिस्टलाइन सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट डिफिनिट होता है और एक करेक्टरिस्टिक होता है, जबकि एमॉर्फस सॉलिड के क्या होता है, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो भी होता है एक रेंज में होता है, जिसमें इसका फिक्स नहीं होता है। जैसे मेल्टिंग पॉइंट हम लोग आइस का अगर देखते हैं लोग तो आइस क्या होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस कहते हैं, तो यह क्रिस्टलाइन का होता है।
वहीं एमॉर्फस जो आइस होगा उसका मेल्टिंग पॉइंट कितना हो जाएगा, तो उसको ऐसे कर सकते हैं जीरो टू फाइव डिग्री मतलब एक रेंज में आएगा, या माइनस वन से लेकर माइनस फाइव तक चलेगा, मतलब फिक्स नहीं होता है, कोई रेंज में देखा जाता है। क्लियर है। Cleavage property, cleavage property means क्या होता है, जैसे हम लोग एक सॉलिड हो गया, इसको अगर हम लोग काटते हैं तो शार्प एज टूल से, तो जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है उसका एक स्मूथ सरफेस मिलेगा, वहीं अमरफस सॉलिड होता है उसका सरफेस जिग जैग मिलता है, स्मूथ नहीं मिलता है। क्लीवेज प्रॉपर्टी बस वही है, इसका शार्प एज टूल से जब काटेगा तो split into two pieces and newly जो जियोमेट्री सरफेस होगा वो प्लेन होता है और स्मूथ होता है, जबकि इसमें प्लेन नहीं होता है, जिग जैग होता है और इरेगुलर सरफेस होता है। हीट ऑफ फ्यूजन, इसका हीट ऑफ फ्यूजन क्या होगा ये, और हीट ऑफ फ्यूजन मतलब कि फ्यूजन करने का जो टेम्परेचर होगा, तो हीट ऑफ फ्यूजन मीन्स क्या होगा, फ्यूजन का टेम्परेचर। तो ये क्रिस्टलाइन सॉलिड का सब चीज से फिक्स होगा और इसका फिक्स नहीं होता है। एन आइसोट्रॉपिक, जैसे में आइसोट्रॉपिक और एन आइसोट्रॉपिक नेचर क्या होता है, जिसमें लोग सॉलिड हो गया तो इसका ऑल डायरेक्शन में जब हम लोग काटेंगे लोग तो अगर सेम ही प्रॉपर्टी जाएगा तो इस टाइप के और सेम प्रॉपर्टी होगा तो हम इसको क्या करेंगे लोग, आइसोट्रॉपिक प्रॉपर्टी कहेंगे लोग। और डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में जैसे मान लीजिए हमने ऐसे कर दिए लोग, प्लस हो गया माइनस हो गया, plus minus minus plus minus plus plus minus plus minus, तो ऐसे काटे लो तो क्या कटा है, प्लस भी कटा है माइनस भी कटा है प्लस भी कटा है और माइनस भी कटा है, तो प्लस माइनस दोनों कट रहा है। जबकि इसको ऐसे हम लोग काटते हैं ना तो क्या मिलेगा, केवल प्लस ही मिलेगा, जबकि ऐसे इसको काटेंगे तो क्या मिलेगा, केवल माइनस मिलेगा। तो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में और डिफरेंट डिफरेंट मिलता है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं लोग, एन आइसोट्रॉपिक नेचर कहते हैं लोग। तो जब क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है ये एन आइसोट्रॉपिक नेचर का होता है, मतलब ऑल फिजिकल प्रॉपर्टी जो होता है डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट डिफरेंट होगा। और ये जो एमॉर्फस सॉलिड होता है क्रिस्टलाइन नेचर का होता है, सभी डायरेक्शन में इसका फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होगा, सेम ही होगा। क्लियर है। नेक्स्ट है नेचर, जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है इसको हम लोग ट्रू सॉलिड भी कहते हैं लोग, और एमॉर्फस सॉलिड को स्यूडो सॉलिड कहते हैं, मतलब फॉल्स सॉलिड भी कहते हैं, और सुपर कोल्ड लिक्विड कहते हैं। सुपर कोल्ड लिक्विड इसलिए कहते हैं कि एमॉर्फस सॉलिड में लिक्विड की तरफ फ्लो करने का टेंडेंसी पाया जाता है, इसलिए इसे सुपर कोल्ड लिक्विड कहलाता है। Order of arrangement of constituent particle, constituent particle जैसे हम लोग जानते हैं लोग सही तरह से अरेंज करना है तो इसको लॉन्ग रेंज में भी अरेंज कर सकते हैं और साथ ही साथ शॉर्ट रेंज में भी अरेंज कर सकते हैं लोग। क्रिस्टलाइन सॉलिड लॉन्ग और शॉर्ट रेंज में हो सकता है, लेकिन एमॉर्फस सॉलिड ओनली फॉर क्या हो सकता है, शॉर्ट रेंज हो सकता है। जैसे हमको ईंट मान लीजिए साधना है तो हम लोग ऐसे अगर साजेंगे लोग, सही तरह से यदि अरेंज करते हैं लोग, ऐसे अगर करेंगे लोग तो जानते हैं लोग कि कुछ टाइम के बाद से ये क्या होगा, गिर जाएगा। जैसे हम लोग घर के तौर ऐसे अरेंज करते हैं लोग तो ये क्या होगा, इसको लंबे लंबा भी हम अरेंज कर सकते हैं, मतलब लॉन्ग भी अरेंज कर सकते हैं और शॉर्ट में भी अरेंज कर सकते हैं। जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होगा ये लॉन्ग और शॉर्ट रेंज में दोनों में होता है, और एमॉर्फस सॉलिड केवल शॉर्ट रेंज में चलता है। I hope कि यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अब नेक्स्ट हम लोग को देखना है टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड। अभी हम लोग टाइप्स ऑफ सॉलिड देखे थे लोग, अब देखा जाएगा टाइप्स ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड। देखिए जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है यह टू टाइप्स को होगा, सॉरी क्रिस्टलाइन सॉलिड फोर टाइप्स को होता है, डिपेंड्स करता है कि कौन सा सॉलिड है। तो सबसे पहले आपको देखिए क्रिस्टलाइन सॉलिड में क्या मिलेगा, आयनिक सॉलिड होगा, कोवैलेंट और नेट को ही नेटवर्क सॉलिड भी कहते हैं, और इसी का एक और नाम होता है एटॉमिक सॉलिड। तो पूछा जाए कोवैलेंट सॉलिड और नेटवर्क सॉलिड, और इसी को क्या कहेंगे लोग, एटॉमिक सॉलिड कहेंगे लोग। उसके बाद थर्ड नंबर मिलेगा मेटालिक सॉलिड होगा, और उसके बाद मोलेकुलर सॉलिड होगा। तो types of forces means ionic solid में कौन सा फोर्स होगा, तो आयनिक सॉलिड जो है इसमें दो आयंस के बीच में होता है, प्लस और माइनस होता है, तो इसीलिए इसमें हम लोग कहते हैं आयनिक बॉन्ड होगा। तो इसमें कौन सा फोर्स मिलेगा, आयनिक और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। कोवैलेंट सॉलिड का दूसरा नाम क्या होता है, एटॉमिक सॉलिड, यानी कि इसका कॉन्स्टिट्यूएंट क्या मिलेगा, एटम मिलता है, और इसमें जो बॉन्ड एटम के बीच में जो बॉन्ड बना होता है उसको हम लोग कोवैलेंट बॉन्ड के नाम से जानते हैं लोग। मेटालिक सॉलिड का जो कॉन्स्टिट्यूएंट होता है इसको हम लोग कर्नल्स कहते हैं लोग। और कर्नल्स कैसे होता है, जैसे Na का एगो इलेक्ट्रॉन लॉस कर देंगे तो क्या बनेगा, Na plus plus one electron, तो यही इसका कर्नल्स कहलाता है। तो इसका कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कर्नल्स होता है, और इसमें जो बॉन्ड मिलता है इसको हम लोग मेटालिक बॉन्ड के नाम से जानते हैं लोग। मोलेकुलर सॉलिड में तीन तरह के बॉन्डेड पाया जाता है, पोलर होता है, नॉन पोलर होता है और हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। तो जो हाइड्रोजन बॉन्ड एक प्रकार का बॉन्ड ही होता है, पोलर में डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होता है और नॉन पोलर में वंडरवाल बॉन्डेड होता है। तो मोलेकुलर सॉलिड में तीनों बॉन्ड होता है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन जिसे लंदन फोर्स कहते हैं लोग, वंडरवाल बॉन्ड होता है और हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। अब इसमें क्या देखा जाएगा, प्रॉपर्टी। तो प्रॉपर्टी में क्या होगा, जो आयनिक सॉलिड होता है हार्ड होता है, आयनिक सॉलिड हार्ड होगा बट ब्रिटल होता है। यही क्या होता है, कोवैलेंट सॉलिड हार्ड भी होता है और ब्रिटल नहीं होता है, मतलब यह जनरली क्या होता है, डिपेंड्स करता है किसके बारे में आपको देख रहे हैं। और जो ग्रेफाइट हो, जिसमें इसमें जितना मिलेगा हार्ड मिलेगा, डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, सब इसी का एग्जाम्पल होगा। और मेटालिक सॉलिड तो आपको पता ही है कि हार्ड होता है बट मेलिएबल एंड डक्टाइल होता है।
और मोलेकुलर सॉलिड में मेनली सॉफ्ट होता है, बट एक आइस होता है जो कि हार्ड भी होता है। क्लियर है? तो यहाँ से आपको देखा जाएगा मोल मतलब कि metallic solid good conductor of electricity या बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, ये भी बैड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, बट ग्रेफाइट जो होता है गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। वहीं आयनिक सॉलिड क्या होता है, in solid state bad conductor of electricity होता है, और मोल्टेन और फ्यूज स्टेट में गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। एग्जाम्पल में जाएगा जितना मेटल और नॉन मेटल से बना कंपाउंड्स होगा वो सब क्या कहलाएगा, आयनिक सॉलिड का एग्जाम्पल हो जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा, जितना नॉन मेटल नॉन मेटल होगा, जिसमें डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, क्वार्ट्ज हो गया, S I O two, S I C, ये सब क्या होगा, कोवालेंट सॉलिड हो जाएगा। इसका ऑल मेटल और एलवाई जितना भी होता है वो सब इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। और इसमें क्या क्या हो जाएगा, मोलेकुलर सॉलिड, जिसमें आई टू हो जाएगा, सॉलिड सी ओ टू हो जाएगा, एच सी एल हो जाएगा, एच टू हो जाएगा, पी फोर हो जाएगा, एच सिक्स हो जाएगा, एच एट हो जाएगा, ये सब जितना भी होगा ये सब आपका क्या कहलाएगा, मोलेकुलर सॉलिड हो जाएगा। क्लियर है? ये सब ऑब्जेक्टिव में आते रहता है, टेंशन नहीं लेना है। Crystal lattice and unit cell. अब क्रिस्टल लैटिस क्या होता है और यूनिट सेल क्या होता है, देखिए यहाँ सिंपल सी है, the regular unit of three dimensional arrangement of constituent particle. Constituent particle three D में अरेंज करने के लिए जो हम लोग यूज करते हैं उसी को क्रिस्टल लैटिस कहते हैं लोग। उसमें जो बार बार यूनिट रिपीट होता है वह उसका क्या कहलाता है, यूनिट सेल कहलाता है। जैसे मान लिया हम लोग ऐसे एक फिगर ड्रॉ कर रहे हैं, अब देखिए इसमें आपको करना क्या है, ये जो पूरा हो गया इस पूरा हम लोग स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे लोग, क्रिस्टल लैटिस, ठीक है। और इसमें का जो इस और इसी का नाम क्या होता है, स्पेस लैटिस भी होता है, क्रिस्टल लैटिस और स्पेस लैटिस हो जाएगा। जबकि इसी में आप देखिएगा तो ये के यदि हम लोग अरेंज निकाल लेते हैं, जैसे यहाँ से अगर हम लोग इसको एक बाहर कर लेते हैं तो यह इसका क्या कहलाएगा, यूनिट सेल कहलाएगा। तो क्या बताइएगा, क्रिस्टल लैटिस क्या होता है, सॉलिड के अथी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल को थ्री डी में अरेंज करने का जो होता है उसको क्रिस्टल लैटिस कहेंगे लोग। और जिसमें बार बार अब ऐसे ऐसे रिपीट होगा तो वह क्या कहलाएगा, यूनिट सेल कहलाएगा। हिंदी मीडियम वाला जो स्टूडेंट है उनको टेंशन नहीं लेना है, आप बस ऐसे टॉपिक वाइज समझ लीजिए।
आपको नोट्स हमारा है टेलीग्राम पर जा करके डाउनलोड कर लीजिएगा, नोट्स आपको पूरा हिंदी मीडियम में भी मिल जाएगा। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए हिंदी और इंग्लिश मीडियम वाला दोनों स्टूडेंट वहां से जाकर के डाउनलोड कर लेना है और क्वेश्चन को सॉल्व भी करना है। आपसे वादा है कि 35 डेज क्लास और अटेंड कर लेते हैं तो नंबर तो बहुत बेहतर होने वाला है। क्लियर है? अब यहाँ यूनिट सेल हो गया, तो यूनिट सेल तो समझ में आ गया। अब कैरेक्टरिस्टिक ऑफ यूनिट सेल मतलब कि अब क्रिस्टल सिस्टम पैरामीटर क्या होता है, इसमें यह टॉपिक से आप क्या समझते हैं। क्रिस्टल सिस्टम पैरामीटर क्या होगा जी, किसी भी जैसे मान लें हम लोग कैसे पता चलेगा कि क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम ही है, तो आपको पता है कि क्यूब में क्या होना चाहिए, सबसे तो पहले यह सभी साइड आपस में बराबर होना चाहिए, यानी कि ये बराबर होगा, बी बराबर होगा सी के, तो हम लोग क्यूब का एक तो ये तीनों बराबर होना चाहिए। और दूसरा इसका क्या पड़ेगा, लो यह एंगल, यह एंगल और यह एंगल, ऑल एंगल कितना होना चाहिए, अल्फा बीटा और गामा जो भी होगा 90 डिग्री के बराबर होना चाहिए। मतलब यहाँ तीन तीन छह गो यूनिट से हम लोग किसी को बता सकते हैं लोग ये कौन सा क्रिस्टल सिस्टम होगा। तो ये छह सब मिल करके ही क्या कहलाता है, क्रिस्टल सिस्टम पैरामीटर कहलाता है। मैथमेटिक वैसा मैथमेटिकल यूनिट जिसके हेल्प से हम लोग किसी पार्टिकुलर क्रिस्टल सिस्टम को आइडेंटिफाई कर सकते हैं वह क्या कहलाता है जी, क्रिस्टल सिस्टम पैरामीटर कहलाता है। जैसे मैं यहाँ देखिएगा तो क्रिस्टल सिस्टम पैरामीटर क्या हो जाएगा, थ्री एज होता है, जैसे ए बी सी हो गया, और थ्री एंगल होता है जो कि अल्फा बीटा और गामा कर जैसे मैं यहाँ देखिए थ्री एंगल हो गया और थ्री एज हो गया। ये छह मिल के क्या काम है इसका, आइडेंटिफाई यह कराना है कि कौन सा क्रिस्टल सिस्टम है। अब यूनिट सेल को मेनली दो भागों में बांटा गया है, एक तो प्रिमिटिव और सिंपल यूनिट सेल कहेंगे लोग, और एक हम लोग सेंटर्ड यूनिट सेल कहेंगे लोग। तो यूनिट सेल को याद रखिएगा टू टाइप्स में डिवाइड किया गया, प्रिमिटिव और सेंटर। सेंटर जो यूनिट सेल होता है इसको थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया है, बॉडी सेंटर, फेस सेंटर और एंड सेंटर। तो अब इसमें क्या रिलेशन होगा इसको ध्यान से समझ लेना है। ये हमारा एक क्यूब हो गया, नहीं सिंपल हम लोग कब कहेंगे लोग, जब केवल कर्नल पे स्फीयर होगा, मतलब यहाँ कोना कोना पर केवल स्फीयर होगा तो यह सिंपल हो गया। अब बॉडी सेंटर हम लोग किसको कहेंगे, जिसमें यहाँ एक क्यूब हो गया। सिंपल आदमी किसको कहते हैं लोग, जो सब में कॉमन हो। क्लियर है? तो ये हमारा सिंपल हो गया, ये हमारा सिंपल हो गया। अब सिंपल में नाम देखते रहना है, उसके बाद अपने काम करते जाना है। तो सिंपल में केवल एक बॉडी के बीचों बीच में आ जाएगा, तो इसको हम लोग बॉडी सेंटर कर देंगे, बीसीसी कर देंगे, यह एससी हो जाएगा सिंपल की। यहाँ सबके तो कर्नल पे तो होगा, और इसके साथ साथ सभी फेस पे अगर रख देते हैं लोग तो यह क्या कहलाएगा, एफसीसी कहलाएगा। यहाँ भी सभी कर्नल पे तो होगा, लेकिन इसके साथ साथ कहाँ आ जाएगा, किसी दो अपोजिट फेस पे कर देंगे लोग, तो इसको हम लोग एंड सेंटर कर देंगे लोग। तो इस तरह से हम लोग सबका अरेंजमेंट होता है। अब यहाँ देखिए कभी भी कर्नल होगा तो कर्नल से हमें हिस्सा कितना भाग मिलेगा, वन बाई एट पार्ट मिलेगा। बॉडी के सेंटर से पूरा भाग मिल जाता है और फेस के सेंटर से वन बाई टू भाग मिलता है। तो इसको अगर आपको देखना होगा तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं कैसे हम लोग निकालेंगे लोग। तो अब यहाँ आपको क्या करना है, सिंपल यूनिट सेल होगा तो इसके कोना पे आठ गो होता है, आठों से हमें कितना मिलेगा, वन बाई एट भाग। तो टोटल नंबर ऑफ स्फीयर कितना होगा, वन होगा। जेड का वैल्यू इसको अच्छे से याद रखना है। बॉडी सेंटर होगा तो कर्नल से वन बाई एट मिलेगा, एक बॉडी के सेंटर से मिलता है। टोटल कितना होगा, one plus one equal to two. और फेस सेंटर से हमें कितना मिलेगा, eight into one by eight plus six face पे होता है तो वन बाई टू हो जाएगा, और बॉडी के सेंटर पे जीरो होता है तो यहाँ से हमें कितना हो जाएगा, फोर। तो ये जेड का वैल्यू आपको याद नहीं है, उसी तरह इंड सेंटर का आएगा तो इंड सेंटर में जेड का वैल्यू कितना होता है, टू होता है। तो ऐसे याद सिंपल क्यूब होगा तो जेड का वैल्यू वन, बॉडी सेंटर होगा तो जेड का वैल्यू टू, एफ सी सी होगा तो जेड का वैल्यू फोर हो जाएगा, और जेड सी एंड सेंटर होगा तो जेड का वैल्यू टू हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ से के बाद हम लोग को देखना है टाइप्स ऑफ यूनिट सेल, देख लिए लो। अब देखना है types of crystal system. Crystal system and its, अरे क्रिस्टल सिस्टम के टाइप्स आपको देखने के लिए बस एक ट्रिक याद रख लेना है। सीटी और मारोगे तेरा हेक्सागोनल शेप बना के रोड धरा देंगे। टोटल क्रिस्टल सिस्टम कितने टाइप्स का होगा जी, सेवन टाइप्स का हो जाएगा। सी से क्यूबिक क्रिस्टल सिस्टम, टी से टेट्रागोनल, ओ से ऑर्थोरोहोम्बिक, एम से मोनोक्लिनिक, टी से ट्राइक्लिनिक, एच से हेक्सागोनल और आर से रोहोमोहेड्रल और ट्राइगोनल हो जाएगा। अब इसके एक्सियल लेंथ आपको याद करना है, तो एक्सियल लेंथ के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ए बराबर होगा बी बराबर सी, एक तो आपको याद ही होगा, और जो ऊपर लिखना है वही सेम चीज नीचे भी कर देना है, ए बराबर बी बराबर सी। अब यहाँ सेकेंड नंबर में ए बी के बराबर होगा, does not equal to C हो जाएगा। यहाँ भी ए बी के बराबर होगा, does not equal to C हो जाएगा। सेम काम यहाँ भी करेंगे लोग, ए बराबर बी बराबर सी, यहाँ तीनों डज नॉट इक्वल टू और इसी को तीन बार रिपीट कर देंगे लोग। बहुत आसान सा ट्रिक है, बस ऐसे आपको याद कर लीजिए। सीटी और मारोगे तो तेरा हेक्सागोनल शेप बना के रोड धरा देंगे, ऊपर नीचे सेम, बीच वाला बीच वाला से सेम और बीच वाला तीनों आपस में सेम होता है। एंगल इसके याद करना है तो अल्फा बीटा और गामा 90 डिग्री के बराबर होता है। यह काम तीन बार रिपीट कर देना है। मोनोक्लिनिक में अल्फा गामा 90 डिग्री के बराबर होता है और हेक्सागोनल में अल्फा बीटा 90 डिग्री के बराबर होता है। इसमें गामा 120 के बराबर होता है, इसमें बीटा 120 डिग्री के बराबर नहीं होता है और 90 डिग्री के भी बराबर नहीं होता है। और ट्राइक्लिनिक में क्या होता है जी, अल्फा बीटा और गामा तीनों में से आपस में कोई बराबर नहीं होता है और कोई 90 डिग्री के भी बराबर नहीं होता है। और इसमें लास्ट वाले में क्या हो जाएगा, अल्फा बीटा और गामा बराबर तो होता है लेकिन 90 डिग्री के बराबर कोई नहीं होता है। तो यहाँ देखिए सब चीज दिया हुआ है, बस इसको सही तरह से अरेंज कर लेना है। क्यूबिक में बी सी बराबर होगा। अब इसको आराम से देख लीजिएगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। हाँ, इसका एग्जाम्पल अच्छे से याद कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए से मेनली कोई ट्रिक नहीं होता है, इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। अब इसके बाद हम लोग का क्रिस्टल सिस्टम तो हो गया। अब यहाँ देखना है यूनिट सेल कितने टाइप के टोटल होते हैं। तो देखिए अभी लिखते हैं सी टी और मारोगे तेरा हेक्सागोनल शेप बना के रोड धरा देंगे। सात को होता है, इसके लिए सब में ट्रिक होता है याद करने के लिए unit cell three four two three two four two triple one. अब इसको काउंट करते हैं, पहला में तीन गो होगा, इसमें दो गो होगा, इसमें चार गो होगा, इसमें फिर दो गो होगा, इसमें कितना होगा वन, इसमें भी वन, इसमें भी वन। और टोटल हम लोग काउंट करेंगे लो तो कितना हो जाएगा, fourteen types of unit cell होता है। क्लियर है? तो देखिए यहाँ से आपको क्या करना है, पहला में तीनों कौन कौन होगा, सिंपल क्यूब होगा, बॉडी सेंटर होगा और फेस सेंटर होगा। दूसरा में कौन होगा, सिंपल क्यूब होगा और बॉडी सेंटर होगा। इसमें चारों होगा नहीं, चारों कौन सा, simple cube, body centre, face centre और इन सेंटर। और इसमें पहला होगा और लास्ट वाला हो जाएगा सिंपल क्यूब और इन सेंटर, और बाकी में सब में एक एक होगा सिंपल सिंपल सिंपल। क्लियर है? तो total types of Bravais lattice कितने तरह के होते हैं जी, फोर्टीन टाइप्स के होते हैं। तो इसको अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव यहाँ से भी पूछा जाता है। ब्रेवियस लैटिस टोटल कितने होंगे, फोर्टीन टाइप के होंगे। और क्रिस्टल सिस्टम कितने टाइप्स के होंगे, सेवन टाइप्स के क्रिस्टल सिस्टम होंगे। तो क्रिस्टल सिस्टम सेवन टाइप्स का होता है और ब्रेवियस लैटिस यानी कि यूनिट सेल टोटल फोर्टीन टाइप्स का होता है, ऑब्जेक्टिव में पूछा हुआ है। उसके बाद हम लोग को देखना है close packing in crystal. Crystal में क्लोज पैकिंग क्या होगा, तो क्लोज पैकिंग टू टाइप्स का होता है। एक इसमें क्लोज पैकिंग देखिएगा तो एक होता है लीनियर क्लोज पैकिंग और टू डी होता है। उसके बाद थ्री डी देखा जाएगा तो लीनियर क्लोज पैकिंग कब कहेंगे लोग, जब इसमें गोला एक गोला दो गो गोला से टकराया हुआ होता है, मतलब इसमें गोला का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है जी, टू होता है। और टू डी टू टाइप्स का होता है, एक तो ये स्क्वायर क्लोज पैकिंग हुआ, इसमें एक गोला कितने गोला से टकराया हुआ रहता है, चार। अगर सबको मिला दीजिएगा ऐसे तो एक स्क्वायर बनता है, इसलिए इसका नाम होता है स्क्वायर क्लोज पैकिंग। इसमें गोला कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है जी, फोर होता है। और एक होता है इसमें ऐसे अरेंज करते हैं लोग, ये इसको और इसको हम लेके चलेंगे तो इस सबसे ऐसे जुड़ा हुआ है, तो इस सबको अगर हम लोग मिला देते हैं लोग तो इससे एक हेक्सागोन की तरह बन जाता है, बेंजीन हो गया। तो इसीलिए इसका नाम क्या होता है, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग। और हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में गोला कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, सिक्स होता है। तो ये भी ऑब्जेक्टिव में याद रखिएगा लोग, एक बार पूछा हुआ है लीनियर क्लोज पैकिंग में गोला कोऑर्डिनेशन नंबर टू होता है, स्क्वायर क्लोज पैकिंग में फोर होता है और हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में सिक्स होता है। क्लियर है। अब थ्री डी क्लोज पैकिंग हम लोग देख लेते हैं लोग। Three D close packing, ये three D close packing two types का होता है, एक को सीसीपी कहेंगे लोग और एक को एससीपी कहेंगे लोग। तो सीसीपी को हम लोग A B C A B C type भी कहते हैं लोग और इसको A B A B type कहते हैं लोग। शॉर्ट में बता रहे हैं तो ध्यान में समझिए रखिएगा लोग। इसमें गोला का कोऑर्डिनेशन नंबर बारह होता है, इसमें भी गोला का कोऑर्डिनेशन नंबर बारह ही होता है। इसमें जेड का वैल्यू सिक्स फोर होता है, इसमें जेड का वैल्यू सिक्स होता है। सीसीपी में ए बराबर होता है, बी बराबर सी का होता है, अल्फा बराबर होगा, बीटा बराबर होगा, गामा इक्वल टू नाइन्टी डिग्री के। इसमें ए बराबर होता है बी के, does not equal to C के, अल्फा बराबर होता है, बीटा बराबर वन ट्वेंटी डिग्री होता है और गामा होता है does not equal to sorry यह नाइन्टी डिग्री के बराबर होता है और यह वन ट्वेंटी डिग्री के बराबर होता है। इसको अच्छे से याद रखना है। अब इसमें परसेंटेज निकालिएगा तो इसमें परसेंटेज हम लोग देखेंगे लोग तो पैकिंग एफिशिएंसी 74% होता है और एम्प्टी स्पेस 26% होता है। इसका पैकिंग एफिशिएंसी भी 74% ही होता है और एम्प्टी एफिशिएंसी 26% ही होता है। ये सब ऑब्जेक्टिवली काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अच्छे से याद रखना है। सीसीपी और एससीपी दोनों में मतलब three D close packing two types का होगा, एक को A B C A B C type कहेंगे लोग, एक को A B A B type कहेंगे लोग। दोनों में कोऑर्डिनेशन नंबर बारह होता है, एक का जेड का वैल्यू फोर होता है जबकि दूसरा का सिक्स होता है। इसमें ए बी सी बराबर होता है, इसमें ए बी बराबर होता है, सी के बराबर नहीं होता है। अल्फा बीटा गामा तीनों नाइन्टी डिग्री के बराबर होता है, इसमें अल्फा बीटा नाइन्टी के बराबर होता है, गामा एक सौ बीस के बराबर होता है। दोनों का पैकिंग एफिशिएंसी सेवेंटी फोर परसेंट होता है, एम्प्टी स्पेस ट्वेंटी सिक्स परसेंट होता है। अब ये जो सीसीपी होता है इसमें टू टाइप्स के वॉइड्स पाए जाते हैं, एक को हम टेट्राहेड्रल वॉइड्स कहेंगे लोग और एक को ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स कहेंगे लोग। वॉइड्स मीन्स क्या होता है जी, faces space in solid is called voids, मतलब सॉलिड के स्पेस लैटिस में जो खाली स्थान होते हैं उसी को वॉइड्स के नाम से हम लोग जानते हैं लोग।
तो देखिए यहाँ अभी हम लोग पढ़े लोग सीसीपी में जेड का वैल्यू कितना होता है, फोर। तो टेट्राहेड्रल वॉइड्स जेड के डबल होता है और यह ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स जेड के बराबर होता है। तो सीसीपी में और हमसे पूछा जाएगा टेट्राहेड्रल वॉइड्स कितना होगा जी, तो सीसीपी में टेट्राहेड्रल वॉइड्स की संख्या चार जेड का होता है तो चार दूनी आठ हो जाएगा और ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स की संख्या चार होता है। टोटल वॉइड्स पूछेगा तो कितना कर देंगे लोग, टोटल वॉइड्स हो जाएगा ट्वेल्व। वहीं अगर हमें एचसीपी में पूछेगा तो एचसीपी में दोनों होगा, टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल होगा, ठीक है। तो टेट्राहेड्रल वॉइड्स की संख्या एचसीपी में कितना हो जाएगा, जेड का वैल्यू तो सिक्स होता है तो बारह हो जाएगा और ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स की संख्या कितना होगा, जितना जेड का मान है सिक्स हो जाएगा। तो इसको अच्छे से याद रखने वाले इससे क्वेश्चन रिलेटेड आ जाता है। तो अब क्या हो जाएगा, देश दोनों हो सीसीपी या सीपी हो, टेट्राहेड्रल वॉइड्स और ऑक्टाहेड्रल दो तरह के वॉइड्स होते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड्स की संख्या जेड के कभी डबल होगा, ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स संख्या जेड की बराबर होता है। तो सीसीपी में टेट्राहेड्रल वॉइड्स की संख्या आठ होता है और ऑक्टाहेड्रल चार होता है। एससीपी में टेट्राहेड्रल वॉइड्स की संख्या बारह होता है और ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स की संख्या सिक्स होता है। अब आइए यहाँ हम लोग सबको एक बार देख लेते हैं फिर से। हेक्सागोनल पैकिंग को A B A B type कहेंगे लो और क्यूबिक क्लोज पैकिंग को A B C A B C type कर देंगे लो। दोनों का पैकिंग एफिशिएंसी 74% होगा, कोऑर्डिनेशन नंबर दोनों के लिए कितना होंगे, बारह हो जाएंगे। अब ये यहाँ सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के लिए अब उसको आपको कर दिया गया, अब जिसमें यहाँ साइड दिया हुआ है, ठीक है, तो साइड को अच्छे से याद रखिएगा। सिंपल क्यूब होगा तो उसमें क्या होगा जी, ए बराबर होता है टू आर के, यह पॉइंट अच्छे से याद रखना है, या फिर आर बराबर हो जाएगा ए बाई टू। बीसीसी होगा तो बीसीसी में क्या होगा, ए बराबर होता है रूट थ्री ए के, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, आर बराबर root three A by four हो जाएगा। और एफसीसी में रूट टू ए के बराबर होता है, तो इसीलिए two R equal to A by root two या फिर R equal to A by two root two हो जाएगा। पैकिंग एफिशिएंसी सिंपल क्यूब होगा तो फिफ्टी टू पॉइंट फोर होता है, तो खाली स्थान कितना हो जाएगा जी, थर्टी टू परसेंट हो जाएगा। इसमें सेवेंटी फोर परसेंट होगा तो खाली स्थान ट्वेंटी सिक्स परसेंट हो जाएगा, इसमें थर्टी टू परसेंट खाली स्थान हो जाएगा, इसमें सॉरी फोर्टी एट परसेंट होता है। और सिंपल क्यूब में कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होता है, फेस सेंटर में भी बारह होता है और बॉडी सेंटर में आठ होता है। इसको अच्छे से याद रखना है। अब देखिए वॉइड्स आपको तो बता ही दिया था कि वॉइड्स टोटल फोर टाइप्स का होगा। एक हम लोग कहेंगे लोग क्यूबिक वॉइड्स, मतलब total four types of voids होगा, यहाँ दिया हुआ है। और रेडियस रेशियो यहाँ आपको बस देख लेना है कि वॉइड्स टोटल कितने टाइप्स होंगे जी, फोर टाइप्स के वॉइड्स होते हैं। एक हम लोग कहेंगे टेट्राहेड्रल वॉइड्स, जिसमें कोऑर्डिनेशन नंबर तीन है, तो यह क्या कहलाएगा, ट्राइगोनल वॉइड्स। कोऑर्डिनेशन नंबर चार है तो यह टेट्राहेड्रल वॉइड्स कहलाएगा, छह है तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स कहलाएगा और आठ है तो क्यूबिक वॉइड्स कहलाएगा।
तो टोटल टाइप्स ऑफ वॉइड्स कितने होंगे? फोर टाइप्स ऑफ वॉइड्स हो जाएंगे। ट्राइगोनल वॉइड्स का रेडियस रेशियो का रेंज कहाँ से कहाँ तक चलता है? Zero point one double five से zero point two two five तक। टेट्राहेड्रल वॉइड्स के लिए क्या होगा? Zero point two two five से zero point four one four तक। ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स के लिए क्या हो जाएगा? Zero point four one four से zero point seven three two तक। और क्यूबिक वॉइड्स यानी कि बॉडी सेंटर क्यूबिक वॉइड्स के लिए क्या हो जाएगा? Zero point seven three two से वन पॉइंट जीरो तक मैक्सिमम हो जाएगा। क्लियर है? कोऑर्डिनेशन नंबर का चार है तो चार ही हो गई तो पता है। और इसका एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा सबका एग्जाम्पल अच्छे से। अब देखिए आपको जैसे यहाँ डेंसिटी निकालने के लिए डेंसिटी बराबर क्या होता है जी? मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है, तो वहां से आप लोग डेंसिटी निकाल सकते हैं लोग। तो मास ऑफ यूनिट सेल अगर निकालना हुआ तो मास ऑफ यूनिट सेल क्या होगा, हम लोग जानते हैं लोग एफ इंटू जेड कर देंगे लोग, तो यह जो आएगा ए एम यू में आता है, और इसको हम लोग एन ए से डिवाइड कर देंगे लोग, तो यह किस में आ जाएगा? ग्राम में आ जाएगा। तो एम बराबर कितना हो जाएगा? F into Z upon N A equal to mass of unit cell हो जाएगा इन ग्राम। डेंसिटी निकालना होगा डेंसिटी बराबर हम लोग पढ़े हैं लो मास बाई वॉल्यूम। तो एम के लिए क्या होता है? F into Z upon N A into volume के लिए ए क्यू कर देंगे, लेकिन यह, यह एंगस्ट्रॉम में दिया होता है, इसको ग्राम में बदलिएगा तो ten to the power minus thirteen हो जाएगा। तो इस तरह से इस फार्मूला से आप डेंसिटी निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्या है जी? नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है बस इम्परफेक्शन इन सॉलिड। सॉलिड के दोष क्या होता है? तो सॉलिड में देखिए जिसमें जब हम लोग सॉलिड हो गया, ठीक है, तो सॉलिड के पार्टिकल मान लीजिए सही तरह से अरेंज होगा तो अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसका पार्टिकल में जैसा तैसा अरेंजमेंट हो जाएगा तो उसी को हम लोग क्या कहेंगे लोग? इम्परफेक्शन इन सॉलिड। मान लीजिए यहाँ ऐसे अरेंज करते हुए खाली स्थान आ गया, तो यह सब क्या कहलाएगा? इम्परफेक्शन इन सॉलिड कहलाएगा। तो सॉलिड में उसके पार्टिकल का इरेगुलर अरेंजमेंट हो जाएगा तो इम्परफेक्शन इन सॉलिड कहलाएगा। यह टू टाइप्स का होता है, एक तो पॉइंट डिफेक्ट्स कहलाएगा और एक लीनियर डिफेक्ट्स कहलाएगा। एक पॉइंट जिसमें यह एक पॉइंट हो गया, इसके चारों तरफ यदि कहीं डिफेक्ट्स पाया जाएगा तो यह पॉइंट डिफेक्ट्स कहलाएगा। और एक लाइन जिसमें यहाँ से हटा देगा, यहाँ से हटा देगा, यहाँ से हटा देगा, तो एक रो में हो गया तो यह लीनियर डिफेक्ट्स कहलाएगा। क्लियर है? पॉइंट डिफेक्ट्स थ्री टाइप्स का होता है, stoichiometric defects, non stoichiometric defects और इम्प्यूरिटी डिफेक्ट्स। तो स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट्स जो होता है इसमें कैटायन और एनायन का जो रेशियो होता है डिस्टर्ब नहीं होता है, मतलब चेंज नहीं होता है। तो स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट्स को फोर टाइप्स में डिवाइड किया गया, जिसमें नॉन आयनिक सॉलिड होगा तो उसमें टू टाइप्स होगा, एक तो वैकेंसी डिफेक्ट्स होगा और एक इंटरस्टिशियल डिफेक्ट्स होगा। वैकेंसी डिफेक्ट्स हम लोग कब कहेंगे, जैसे मान लीजिए ऐसे हम लोग अरेंज करते जा रहे हैं लोग, और सॉलिड क्रिस्टल में यहाँ खाली स्थान, क्योंकि यहाँ तो होना चाहिए था ना, यहाँ दे दिया तो यह खाली स्थान हो गया, तो इस तरह से अगर खाली आ जाएगा तो वह वैकेंसी डिफेक्ट्स कहलाएगा। और सॉलिड के क्रिस्टल में जिसमें हम ऐसे बनाते हुए जा रहे हैं लोग, यहाँ मान लीजिए कहीं से आ गया, यहाँ आ गया, तो इसके बीचों बीच में बाहर से आ गया है, तो बाहरी कण यदि बीच में आ जाते हैं, बाहरी पार्टिकल्स, तो इंटरस्टिशियल डिफेक्ट्स कहलाएगा। और इसी में से गायब हो जाता है तो वह वैकेंसी डिफेक्ट कहलाएगा। और ये दोनों नॉन आयनिक सॉलिड में होता है। एग्जाम्पल पे थोड़ा सा ध्यान देना है। और आयनिक सॉलिड में भी टू टाइप्स का होता है, एक तो फ्रेंकल डिफेक्ट्स होता है जिसको डिसलोकेशन डिफेक्ट्स भी कहा जाता है, और एक क्या होता है स्कॉटकी डिफेक्ट्स होता है। अब इनमें क्या होगा ना, जैसे मान लीजिए हमारा सॉलिड है आयनिक सॉलिड, तो आपको पता ही है कि इसमें प्लस और माइनस होगा, तो ऐसे मान लीजिए प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे बनाए हुए हैं। अब यहाँ से क्या होता है, मान लिया प्लस यहाँ से हट गया और यहाँ अपने इंटरस्टिशियल गैप में आ गया, ये भी प्लस हट गया अपने इस इंटरस्टिशियल गैप में आ गया, ये भी मान लिया प्लस हट गया अपने इंटरस्टिशियल गैप में आ गया। तो केटायन अपना स्थान छोड़ करके इंटरस्टिशियल गैप में आता है, तो इस टाइप का जो डिफेक्ट्स होता है उसको हम लोग क्या कहेंगे लोग, फ्रेंकल डिफेक्ट्स कहेंगे लोग। और स्कॉटकी डिफेक्ट्स क्या होगा, जैसे इसी तरह से मान लिया हम लोग बनाए हुए हैं लोग। अब यहाँ से क्या होता है, प्लस माइनस ऐसे बना हुआ है, यहाँ से माइनस हट गया और यहाँ से प्लस हट गया, यहाँ से प्लस हट गया और यहाँ से माइनस हो गया। इक्वल नंबर में प्लस और माइनस अपने स्थान से मिसिंग कर देता है, बाहर निकल जाता है सॉलिड क्रिस्टल से, तो वह क्या कहलाता है, स्कॉटकी डिफेक्ट्स कहलाता है। देखिए यहाँ equal number of cation and anion are missing, मतलब बाहर निकल जाएगा। तो ये डिफेक्ट्स के कारण से जब बाहर निकलेगा तो मास घट जाएगा, मास घटेगा तो इसका डेंसिटी भी क्या होता है, ऑल्सो डिक्रीज कर जाता है। और यह ऑलमोस्ट क्या होता है, Na और Cl, इसमें इसमें जो भी होगा केटायन और एनायन जो होता है उसका साइज ऑलमोस्ट सिमिलर होता है। इसमें केटायन और एनायन का साइज डिफरेंट होता है, केटायन का साइज छोटा होता है, एनायन का साइज बड़ा होता है, और इसका डेंसिटी में कोई चेंजेस नहीं होता है। क्लियर है, दोनों में डिफरेंस भी लिखने के लिए आता है। इंप्योरिटी डिफेक्ट्स में क्या होगा, लेस केटायनिक सॉलिड होगा, जैसे मान लीजिए Na पे एक प्लस चार्ज है तो एक गो प्लस वाला सॉलिड में दो गो वाला डाल देंगे, जिसमें अब यहाँ क्या होगा ना, इसी में आपको बता देते हैं, दो गो प्लस वाला सॉलिड है, मतलब एक वाला सॉलिड है, एक प्लस वाला मान लीजिए कोई सॉलिड हम लोग Na प्लस वाला डालेंगे, दो गो वाला जैसे डालेंगे लोग तो दो गो प्लस आएगा, यानी कि दो गो Na को हटा देगा अपने स्थान से, तो एक जगह तो ये आएगा, एक जगह खाली स्थान हो जाता है। तो इस प्रकार के डिफेक्ट्स हम लोग क्या कहते हैं लोग, इम्प्योरिटी डिफेक्ट। मतलब ऐसे आपको कहते हैं कम केटायन वाला सॉलिड होगा, इसमें अधिक केटायन वाला को डाल देंगे लोग, तो सम स्थान सम स्पेसेस क्या होता है, वैकेंट हो जाता है। और इस प्रकार के जो डिफेक्ट्स क्रिएट होते हैं।
इसी को हम लोग किस नाम से जानते हैं लोग? वैकेंसी इम्प्यूरिटी डिफेक्ट्स के नाम से जानते हैं लोग। नॉन स्टोइचियोमेट्रिक डिफेक्ट्स क्या होगा, जिसमें केटायन और एनायन का जो रेशियो होता है चेंज हो जाएगा। इसमें दो गो आएगा, एक मेटल एक्सेस डिफेक्ट्स होगा और एक मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट्स होगा। मेटल एक्सेस में क्या होगा, जब एनायन मतलब कि या तो अपने साइड से बाहर निकल रहे हैं, जब एनायन अपने साइड से बाहर निकलता है तो वहाँ इलेक्-, फ्री इलेक्ट्रॉन आ जाता है। जिसमें अब यही है कि यह माइनस वाला अपने साइड से बाहर निकलते हैं, यहाँ फ्री इलेक्ट्रॉन आता है। जब ये कोई इलेक्ट्रॉन होगा तो यह अनपेयर्ड हो जाएगा। जब अनपेयर्ड होगा तो आपको पता है कि जहां भी अनपेयर्ड होता है वो कलर क्रिएट करता है, और इसी को हम लोग लैटिन से उठा के ला दिए लोग एफ सेंटर कहते हैं। एफ सेंटर में क्या होता है, कलर्ड आयन होता है। तो आपको ऐसे पूछा जाता है कि एफ सेंटर क्या होता है, दूसरा पूछा है कि एफ सेंटर पैरामैग्नेटिक होता है या डायमैग्नेटिक होता है, और तीसरा यहाँ से क्वेश्चन यह पूछता है कि एफ सेंटर कैसे बनता है। तो एम सेंटर क्या होगा, electron occupy on free spaces of anion. Anion के जो फ्री स्पेस होता है वहाँ इलेक्ट्रॉन ऑक्यूपाई कर लेता है, अनपेयर्ड होता है। अनपेयर्ड होगा तो पैरामैग्नेटिक होगा और यह क्या होगा, कलर आयन होगा। क्लियर है? तो यहाँ से हम लोग का हो जाएगा due to the presence of cation at interstitial cell, मतलब कि मेटल एक्सेस दो तरह से हो सकता है, या तो इसमें से कुछ एनायन बाहर निकल जाएगा तो एफ सेंटर क्रिएट करेगा, और या फिर अलग से एक्स्ट्रा केटायन उसके इंटरस्टिशियल साइट में आ जाएगा तो बन जाएगा। और मेटल डेफिशिएंसी क्या होता है, जब अस आयन का सॉलिड होगा, जिसमें आपको पता है कि आयरन के दो गो आयन शो करता है, एफ ई टू प्लस भी होता है और एफ ई थ्री प्लस होता है। तो अस आयन वाला सॉलिड होगा उसमें एक आयन आ जाएगा, तो आपको पता है कि तीन गो प्लस निकलेगा तो दो गो प्लस थ्री वाला आकर उसका स्थान को फिक्स कर देगा, तो एक जगह वैकेंट ऑर्बिटल हो जाएगा। और इस प्रकार के डिफेक्ट्स को ही हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट्स कहेंगे लोग। अब फिर से सॉलिड का क्लासिफिकेशन करना है, लेकिन इस बार किसके आधार पर करना है, on the basis of conductivity. Conductivity के अकॉर्डिंग सॉलिड को थ्री टाइप्स में डिवाइड किया गया है, कंडक्टर, इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर। कंडक्टर कब कहेंगे लोग, जब उसके कंडक्टिविटी का range ten to the power four to ten to the power seven के बीच होगा। इंसुलेटर किसको कहेंगे लोग, जब उसे conductivity range ten to the power minus twenty two ten to the power minus ten ohm per metre होगा। इसको ए ऑफ वैल्यू याद रखना है। सेमीकंडक्टर कब होगा, जब minus six to minus four होगा। और conductive of electricity of metal, जैसे आपको पता है कि मेटल इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टिविटी कैसे करता है जी, तो due to free electron metal conductivity कैसे शो करेगा, फ्री इलेक्ट्रॉन के कारण से होता है। और इंसुलेटर तो करता ही नहीं है, सेमीकंडक्टर कैसे करेगा, ये भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स के कारण से होता है। और ये जो सेमीकंडक्टर होता है यह टू टाइप्स का होता है, एक को इंट्रिंसिक कहेंगे लोग और एक होता है एक्सट्रिंसिक। तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर को हम लोग प्योर सेमीकंडक्टर भी कहते हैं लोग, और इसको हम लोग इम्प्योर सेमीकंडक्टर कहते हैं लोग। जो प्योर सेमीकंडक्टर यानी कि सिलिकॉन और जर्मेनियम होगा, इसको प्योर सेमीकंडक्टर नाम से जानेंगे लोग। और प्योर सिलिकॉन और जर्मेनियम हो गया, इसमें हम लोग या तो बोरॉन, एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम, या फिर नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ, इन दोनों में से किसी को यदि डाल दिया जाएगा प्योर सेमीकंडक्टर में मिला दिया जाता है, इसको हम लोग डोप प्रोसेस का नाम क्या होता है, डोपिंग होता है। तो इस टाइप के सेमीकंडक्टर को हम लोग क्या कहते हैं लोग, इम्प्योर सेमीकंडक्टर कहते हैं लोग। और इसमें से किसी को यदि इसमें मिलाएंगे लोग तो इसको पी टाइप सेमीकंडक्टर कहेंगे लोग, और इसमें से किसी को मिलाएंगे लोग तो इसको एन टाइप सेमीकंडक्टर कहेंगे लोग। और पी से पी फॉर पॉजिटिव याद रखना है और एन फॉर निगेटिव याद रखना है। जब इसमें से हम लोग मिलाते हैं ना तो इसके लास्ट में फोर इलेक्ट्रॉन होता है तो इसमें होल एक्सेस हो जाता है, और इसमें से किसी को मिलाएंगे तो इसके लास्ट में फाइव इलेक्ट्रॉन होता है तो इसमें इले-, फिर इलेक्ट्रॉन एक्सेस हो जाता है। <coughs> जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि मतलब कि बोरॉन फैमिली को मिलाने से क्या होगा, तो number of hole is greater than number of free electron. ये किसके होगा, पी टाइप सेमीकंडक्टर में। ऑब्जेक्टिव के लिए आपको बताते हैं। और एन टाइप सेमीकंडक्टर में क्या होगा, तो number of free electron is greater than number of hole होगा। वहीं प्योर सेमीकंडक्टर में क्या होता है, नंबर ऑफ होल बराबर होते हैं नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन के। सेमीकंडक्टर एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होता है कि टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो कंडक्टिविटी आल्सो इंक्रीज करता है। वहीं मेटल में क्या होता है जी, temperature increases then conductivity decreases. ये दोनों का एक अपोजिट प्रॉपर्टी है, इसको अच्छे से याद रखिए। सेमीकंडक्टर सबसे अच्छा प्रॉपर्टी होता है कि टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो कंडक्टिविटी साथ साथ बढ़ता है, जबकि मेटल में यह देखा गया कि उल्टा होता है, टेम्परेचर बढ़ाने से उसका कंडक्टिविटी घटता है। I hope कि यह क्लियर होगा। तो सेमीकंडक्टर टू टाइप्स का, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक मतलब प्योर सिलिकॉन जर्मेनियम को प्योर सेमीकंडक्टर, सिलिकॉन और जर्मेनियम में बोरॉन फैमिली या नाइट्रोजन फैमिली को मिला देंगे लोग तो impure semiconductor. Impure semiconductor two types को होगा। और बोरॉन फैमिली को मिलाएंगे तो पी टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर कहलाएगा। और एन नाइट्रोजन फैमिली को मिलाएंगे तो एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर कहलाएगा। पी में पॉजिटिव अधिक होता है, एन में निगेटिव अधिक होता है, और पॉजिटिव मतलब होल अधिक होता है और निगेटिव मीन्स इलेक्ट्रॉन अधिक होता है। अब यहाँ पूछा है डोपिंग क्यों करते हैं, डोपिंग रेशियो क्या होता है, तो doping ratio ten to the power ten is to one होता है। मतलब टेन टू दी पावर टेन यदि सिलिकॉन मिलाएंगे तो उसमें एक या तो बोरॉन मिला सकते हैं, नहीं तो नाइट्रोजन मिला सकते हैं, इतना के रेशियो से चलता है। अब हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ ये जो सेमीकंडक्टर पढ़े लिया लो, डोपिंग आपको बताया दिया है कि मिलाने का जो प्रोसेस होता है सिलिकॉन में उसको डोपिंग कहेंगे लो। अब यहाँ लास्ट हम लोग का इस आज का इस लेसन का टॉपिक बचा हुआ है, देखिए classification of substance on the basis of magnetic property. Magnetic property के बेस पे सब्सटेंस को कितने भागों में डिवाइड किया गया, एक को फेरो पैरामैग्नेटिक कहेंगे लोग, एक तो डायमैग्नेटिक आपको पता ही है कि दोनों का अच्छा खासा हम लोग पहचाना है, फेरोमैग्नेटिक होता है, एंटी फेरोमैग्नेटिक होता है और फेरीमैग्नेटिक होता है। तो ये सब क्या होता है इसको आइए अच्छे से हम लोग समझ लेते हैं। आपको पता है कि पैरामैग्नेटिक हम लोग किसे कहेंगे लोग, जिसका mu does not equal to zero होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट करेगा। डायमैग्नेटिक किसको कहेंगे लोग, जिसका म्यू का वैल्यू जीरो होगा। जिसमें होता क्या है, जिसमें इसमें हम लोग जब भी मिलाएंगे लोग तो इसमें कम से कम एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो उसको हम लोग पैरामैग्नेटिक कहेंगे लोग। डायमैग्नेटिक में क्या होगा, ऑल इलेक्ट्रॉन्स आर पेयर होना चाहिए, सब का सब पेयर्ड होगा तो वह डायमैग्नेटिक, मतलब यह मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट करता है, मैग्नेटिक फील्ड में रिपेल करता है। फेरोमैग्नेटिक क्या होता है, जो भी उसके इलेक्ट्रॉन्स होंगे वह सब एक ही स्पिन में होता है, तो वह क्या कहलाएगा, फेरोमैग्नेटिक कहलाएगा। फेरी एंटी फेरोमैग्नेटिक क्या होगा जी, जो भी इसमें का इलेक्ट्रॉन्स होता है वह एंटी अपोजिट मतलब अपोजिट स्पिन में होता है, जिस कारण से इसे क्या होता है, मैग्नेटिक बिहेवियर कैंसिल आउट कर देता है। एक अप होगा तो डाउन होगा, अप डाउन अप डाउन, मतलब इसका मैग्नेटिक बिहेवियर कैंसिल हो जाता है, इसीलिए इसका नाम रखा है एंटी फेरोमैग्नेटिक। इसका नेट डायपोल मोमेंट क्या होता है, जीरो हो जाता है। और फेरी मैग्नेटिक क्या होगा, इसमें कोई रूल ही नहीं होता है, जिसमें ऊपर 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 फिर नीचे नीचे, मतलब ऐसे कुछ भी हो सकता है, मतलब इसका नेट म्यू नेट क्या होगा, जीरो नहीं होता है। इसमें बस इसमें इसमें इतना ही अंतर है कि इसमें दोनों अपोजिट स्पिन में रहेगा इक्वल नंबर में, मतलब म्यूनेट का वैल्यू जीरो होना चाहिए। इसमें भी अपोजिट तो रहता है लेकिन इसका म्यूनेट का वैल्यू जीरो नहीं होता है। और इसका क्या होता है, सभी का सभी एक ही स्पिन में रहता है। तो यह देखिए, यह हो गया और यह हो गया, अच्छा से मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट करता है, सबसे अच्छा मैग्नेटिक फील्ड को अट्रैक्ट करने वाला यही होता है, ठीक है। इसमें परमानेंट मैग्नेटिज्म होता है और इसमें परमानेंट मैग्नेटिज्म नहीं होता है। इसमें भी परमानेंट मैग्नेटिज्म थोड़ा बहुत होता है, मतलब लॉस कर देता है। क्लियर है। और सबसे इसमें इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको ऑब्जेक्ट मतलब इसका ऑब्जेक्टिव बनाने के लिए इसका एग्जाम्पल याद करना बहुत ही जरूरी है। तो I hope कि आज का लेक्चर आपके लिए अच्छा रहा होगा। फास्ट तो पढ़ाया हुआ है ताकि कम से कम टाइम में अच्छी हम लोग की सीख सके लोग। यह लेसन पूरा कंप्लीट करा चुके हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में इस लेसन से रिलेटेड जितना ऑब्जेक्टिव होगा वो आपको मतलब पांच ऑब्जेक्टिव स्टार्ट हम शुरू में बताएंगे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑब्जेक्टिव मतलब कि कम से कम 55 प्लस ऑब्जेक्टिव डाले हुए रहेंगे, तो देख लीजिएगा। हिंदी मीडियम वाला हिंदी मीडियम देखना है, इंग्लिश वाला इंग्लिश मीडियम है, दोनों मीडियम में ऑब्जेक्टिव आपको मिल जाएगा। ओके thanks, हम लोग फिर मिलते हैं लोग कल सोल्यूशन में स्टार्ट करते हुए डे सेकेंड। ओके।